हो गोवा पणजी बिहार पटना, गोवा पणजी बिहार पटना, असम दिसपुर हिमाचल शिमला, असम दिसपुर हिमाचल शिमला, एमपी भोपाल नागालैंड कोहिमा, एमपी भोपाल नागालैंड कोहिमा। बताओ फटाफट से, बीचों का शहर किसे कहा जाता है? तो यहीं पर बच्चे बोलेंगे गोवा, नहीं बोलेंगे तो आप बताएंगे। बताओ जल्दी से, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो बच्चा बोलेगा, नहीं बोलेगा तो आप बताएंगे बिहार में, बोध गया में। तो बोध गया कहाँ पर है? बिहार में। अच्छा ये बताओ, नदी का सबसे बड़ी, विश्व की सबसे बड़ी नदी का द्वीप कहाँ पर है? तो बच्चा यहाँ पर बोलेगा माजुली। बच्चा क्या बोलेगा यहाँ पर? माजुली असम में है। माजुली कहाँ पर है जल्दी से बताओ? असम में है। अच्छा ये बताओ कि तुम्हारे मम्मी पापा रोज रोज सुबह चाय पीते हैं, तो ये जो चाय है ये कहाँ से आती है? तो बच्चा बोलेगा असम से आती है, नहीं बोलेगा तो आप बोलेंगे। तो देखिए ये जितने भी तरीके हैं, यानी कि यदि आप CAPITALS को भी संगीतमय तरीके से पढ़ा रहे हैं तो ये जाहिर सी बात है यकीनन एक, अ, बहुत अच्छा इंप्रेशन देने वाली है INTERVIEWER के सामने। तो यहाँ पर आप बताएंगे कि मैं विविधता में एकता लेके आना चाहता हूँ, इसलिए इन CAPITALS में से जो जो खास बात है उसको मैं यहाँ पर बताऊंगा, चाहे वो कपड़ा हो, चाहे वो खाना हो, कोई जगह हो, कोई ऐसा प्लेस जो बहुत फेमस है, या कोई रिवर, कोई आइलैंड, जिस तरीके से मैंने कहा कि माजुली असम में है, तो इसी तरीके से आप स्टेट्स को बताएंगे। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको कह दूं कि छोटी मोटी टूटी फूटी जो भी आपको ड्राइंग आती है, टूटी फूटी ही सही, ठीक है, ये तो आता ही होगा, ठीक, तो ऐसी मेरी भी है, खैर, तो टूटी फूटी यदि ड्राइंग आती है, बस हमारा फोकस क्या होना चाहिए कि सामने वाले बच्चे को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। इसी तरीके से यदि आप बुद्ध को भी बताना चाहते हैं किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से आप बता सकते हैं, बात समझ में आ रही, किसी भी तरीके से आप बता सकते हैं कि लॉर्ड बुद्ध जो है उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी, उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी। तो यहाँ पर, यहाँ पर आप हर एक चीज़, हर एक चीज़ जो है वो बताएंगे, समझ में आ रही है, कार्टूनिस्ट तरीके से, किसी भी तरीके से। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं बच्चों के दिमाग में एकदम घर कर जाएगी और कभी बच्चा भूल नहीं सकता है। यदि संगीत में तरीके से पढ़ा है तो कभी भूल नहीं सकता है, यकीन, ठीक है, यकीन करिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बता रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल, गुजरात गांधीनगर, अरुणाचल ईटानगर, कश्मीर जम्मू श्रीनगर, उड़ीसा भुवनेश्वर। तो यहाँ पर आप बताएंगे कि गुजरात क्यों फेमस है। अच्छा ये बताओ, सबसे बड़ा स्टैचू कहाँ पर बना है, कहाँ पर, कौन से एरिया में, कौन से स्टेट में, कौन से शहर में बना है। अच्छा ये बताओ, पाशमीना शॉल आपने देखी होगी, पाशमीना शॉल जो है वो किस लिए फेमस है, कहाँ पर फेमस है। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें यदि आप बता रहे हो तो बच्चे के दिमाग में एकदम घर कर जाएगी, यानी कि एक इंसाइट होगी। एग्जाम्पल के तौर पर एक और, तमिलनाडु में, तमिलनाडु में आई चेन्नई एक्सप्रेस, मेघालय शिलोंग में प्लेन हुआ क्रैश। तमिलनाडु में आई चेन्नई एक्सप्रेस, मेघालय शिलोंग में प्लेन हुआ क्रैश। करता है नाटक सबका है गुरु, करता है नाटक सबका है गुरु। Karnataka capital Bengaluru, Karnataka capital Bengaluru. मेरे सामने बोलो फटाफट से, कर्नाटक कैपिटल बेंगलुरु। तो बच्चा जब ये बोल रहा है तो एक चीज और मैं आपको बता दूं, आप यहाँ पर स्पेलिंग्स भी लिखेंगे, चाहे वो बेंगलुरु की है चाहे वो कर्नाटका की है, तो ताकि एक इंटरव्यू के सामने एक इंप्रेशन पड़े कि हाँ बीच बीच में आप यहाँ पर बच्चों को एंगेज भी कर रहे हैं, पूछ भी रहे हैं क्वेश्चंस। इसके अलावा स्पेलिंग्स इज वेरी इंपॉर्टेंट. आज बहुत सारे बच्चों को स्पेलिंग मिस्टेक होती है, आज भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो तिरुवनंतपुरम की स्पेलिंग गलत लिखते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे मान लो केरला है कड़वा नाम बड़ा तुर्रम, केरला है कड़वा नाम बड़ा तुर्रम, कैपिटल इसकी तिरुवनंतपुरम, बोलो मेरे सामने तिरुवनंतपुरम। तो यहाँ पर आपको स्पेलिंग भी सही से बोलनी है, प्रोनाउंसिएशन भी सही होनी चाहिए और लिखना भी सही चाहिए। क्या है इसकी कैपिटल, जल्दी से बताओ। तिरुवनंतपुरम, थिरु बोलो मेरे सामने, तिरुवनंतपुरम, वनंतपुरम, वनंत, ठीक है, वनंतपुरम। तो जब आप स्पेलिंग्स भी लिखोगे तो जाहिर सी बात है ये बोर्ड मैनेजमेंट का पार्ट है, तो it is very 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 important. Jharkhand की स्टाइलिश है कांची, इसकी कैपिटल को कहते हैं रांची। तो आपने यहाँ पर आप जो भी चीज, जैसे मान लो कि मैंने ये फर्स्ट पेज बनाया है, इसी तरीके से ये जो फर्स्ट पेज है सामने आप, आप चित्र भी बनाएंगे और इसके अलावा जितनी भी बातें इससे एसोसिएटेड है, असम में क्या है, हिमाचल में क्या क्या चीज़ें फेमस है या हिमाचल किस लिए प्रसिद्ध है, तो यहाँ पर एक कल्चरल डाइवर्सिटी का भी कॉन्सेप्ट आ जाता है। यानी कि जितनी भी बातें हैं आप यहाँ पर अपने क्लासरूम में लेके आ रहे हो, तो यहाँ एकदम एकदम हाई एनर्जी के साथ बच्चा बोल रहा है तो बच्चा सीख भी रहा है, यानी कि कैपिटल्स के नेम भी याद कर रहा है। इसके साथ साथ बच्चा उन कैपिटल्स को आ, मतलब वो उन शहरों को याद कर रहा है जो जिसके लिए फेमस है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आपको नर्चर करना। तो ये अगर इस तरीके से आप बोलते हैं तो इंटरव्यूअर के सामने बहुत बढ़िया एक इंप्रेशन पड़ने वाला है। अब एक चीज़ जैसे मान लो उत्तराखंड में नहीं सैंड ड्यून, फिर भी कैपिटल है इसकी देहरादून, तो उत्तराखंड किस लिए फेमस है, उत्तराखंड कहाँ पर आता है, यानी कि अगर भारत के मैप में बनाओ तो कहाँ पर आएगा, तो आप यहाँ पर बनाएंगे, मतलब वर्सेटैलिटी होनी चाहिए आपके पढ़ाने में। आपको सिर्फ रिजिड नहीं करना है, सिर्फ लर्न नहीं करवाना है। जब आप लर्न करवा रहे हैं तो रोट मेमोराइजेशन होगा। जब आप यहाँ पर इन सभी कैपिटल्स को एसोसिएट कर रहे हैं उसकी फेमस थिंग्स के साथ, फेमस पर्सनालिटी के साथ, जो भी है, जितना भी आप इसे जोड़ सके, तो यहाँ पर लगेगा सामने वाले को कि हाँ इसको बहुत कुछ आता है, सिर्फ वो एक तरीके से एक मेथड से रिजिड नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल दारू बहुत पीता, मच्छी बहुत खाता, दारू बहुत पीता, मच्छी बहुत खाता, बंगाली बाबू देखो रहता कोलकाता, बंगाली बाबू देखो रहता कोलकाता। तो यहाँ पर छोटी छोटी चीज़ें, अभी तो और भी है, छोटी छोटी चीज़ों से आपने यहाँ पर एक मनोरंजक तरीके से बच्चों को बता भी दिया, सिखा भी दिया, काम भी आपका कंप्लीट हो गया। और जितनी भी बातें इससे रिलेटेड थी, जो भी आप ज्ञान दे सकते हो ना, तो आप इस तरीके से दे सकते हो, मतलब इस तरीके से बता सकते हो। तो ये भी एक मॉडिफाइड वर्जन है। <coughs> आज मेरा गला वैसे भी बेसुरा हो रहा है, माफ़ कीजिएगा, ठीक है, एक दो दिनों से। तो ये भी एक मॉडिफाइड वर्जन है, इस तरीके से आप बता सकते हैं। और ऐसी छोटी छोटी चीज़ों के लिए यदि आप जुड़ना चाहते हैं मेरे साथ, SD Campus के साथ, देखिए मेरा जो मोटिव है वो यही है कि यदि आपका रिटर्न अच्छा है, यदि आपको लग रहा है, मतलब बहुत अच्छे से सेटिस्फाई हो आप अपने आप से, या एक एक आभास हो जाता है कि हाँ मैंने पेपर अच्छा दिया है और कभी आगे के लिए मैं रुकूंगा नहीं। ये जो Teaching का क्षेत्र है, ये इसमें मतलब मैं इसी क्षेत्र में हूँ और आगे एग्ज़ाम्स आते ही रहेंगे, आगे आने वाले समय में इंटरव्यू होते ही रहेंगे। और वैसे भी एक शिक्षक के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो ज्ञान, यानी कि वो जो कौशल है वो इंपॉर्टेंट है, निपुणता होनी चाहिए उसके अंदर। तो यदि आप भी चाहते हैं कि इसी तरीके से आपके अंदर भी निपुणता हो और आप एक बेहतर शिक्षक कहलाएं, आ, तो यहाँ पर मैं आपको असेस भी करने वाली हूँ, यहाँ पर मैं आपको मॉडलिंग क्लासेस भी देने वाली हूँ। तो क्लासेस देने का सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न है, वो ये है ताकि आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाए। जब हमें कोई असेस भी कर रहा है और वो हमें बता भी रहा है कि कैसे करना है, तो एक लेवल क्या आप दसियों लेवल ऊपर हो जाओगे, समझ में आ रही है। तो इसके लिए यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे KVS के interview plus demo preparation batch को, जो स्टार्ट हो चुका है आज से, यानी कि 15 मार्च से। तो 15 मार्च से स्टार्ट हो गया है, यानी कि ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो गई है, ऑफलाइन जल्दी आपको देखने को मिलेगी। ये ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन दोनों के लिए है, जिसमें आपको मॉक इंटरव्यू के साथ साथ डेमो Teaching, मोटर डेवलपमेंट कैसा होना चाहिए, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, यदि कॉग्निटिव एक्टिविटीज उन्होंने पूछ ली, on the spot classroom management कैसा होना चाहिए, कोई एक्टिविटी पूछ ली, या कंटेंट नॉलेज, जिसको कंटेंट में भी विषय वस्तु भी नहीं आती है, उसको आप किस तरीके से पढ़ा सकते हैं, तो ये दिमाग में मैं रटवा दूंगी। मतलब ये दिमाग में कहीं ना कहीं, जैसे बार बार अगर हम मॉक टेस्ट लेते हैं, मॉक प्रिपरेशन करते हैं, तो बार बार वो हमारे दिमाग में बस जाती है। तो अभी आपने जितने भी इंटरव्यूज़ सुने होंगे हमारे, तो उसमें यही होता था कि बेसिकली बार बार एक ही चीज़ रिपीट की जाती थी। तो जब उस माहौल में जाते हैं तो उसमें कोई टेंशन नहीं होती, टेंशन फ्री से हम बात करते हैं। तो यदि ऐसे ही शॉर्ट वीडियोस चाहिए इसी की तरह से, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा। और मैं यही कहूँगी आप सभी से कि एक बेहतर टीचर ही इस बेहतर नेशन का निर्माण कर सकता है। तो आपको अपने आप को निपुण बनाना है। जय हिंद सभी को।